हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो योट्योब चैनल लाइफ एक्स आप सभी का हमारी योट्योब चैनल लाइफ एक्स पर हारदिक स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आप सबसे ये निवेधन करना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे योट्योब चैनल लाइफ एक्स को सबस्काइब नहीं किया है तो क्रीपया आप इसे पहले सबस्काइब कर ले और हमारे चैनल पर अविलेवल बैल आइकन को इनेबल जरूर कर ले ताकि आपको उमारी आने वाली हर वीडियो के बारे में जानकरी मिलती रहे तो चले दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं आज हम लाइफ एक्स में आपको बताएंगे कि दही में मिला ले ये एक चीज़ होगा कुछ ऐसा कि आपके होश उड़ जाएंगे जी हाँ आपने बिल्कुल सई सुना दोस्तों दही सेथ के लिए बहुती फाइदमंद होती है दही का नियमित उपयोग लगबग परते गर में किया जाता है दोस्तों दही जहां हमारे खाने का स्वाद बढ़ाता है वही इसे खाने से हमें कई सारे फाइदे भी होते है दही में मुझूद प्रोटीन्स, कैल्शियम, विटामिन्स और कई दूसरे मिनरल्स हमारे श्रीकों कई तरह की बिमारियों से बचाते है दोस्तों गर्मी के मौसम में अपनी डाइट में दही जरूर शामिल करना चाहिए ज्यादतर लोग दही में नमक या चीनी मिला कर इसका सेवन करते हैं लेकिन दोस्तों कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिने अगर दही में मिला कर खाया जाए तो इससे फाइदे दोगने हो जाते हैं तो दोस्तों आज हम लाइफ एक्स के माद्यम से इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप क्या क्या चीजें दही में मिला कर खा सकते हैं और उनसे आपको क्या क्या फाइदे होंगे तो चलिए दोस्तों जानते हैं उन चीजों के बारे में नमक और जीरा दोस्तों अगर दही में काला नमक और बुना हुआ जीरा डाल कर इसका सेवन किया जाए तो इससे दही का स्वाद तो बढ़ता ही है साथ ही इससे हमारी पाचन शक्ती भी ठीक रहती है और इससे बूख भी बढ़ती है शहद दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि डॉक्टर दही में शहद मिला कर खाने की सला देते हैं दरसल दही में शैद मिलाकर खाने से शरीर में एसिडिटी और एसिड रिफ्लक्स की समस्या ठीक रहती है और मुग के छाले भी ठीक हो जाते हैं काली मिर्च दोस्तों कई लोग दही में नमक और काली मिर्च डाल कर इसका सेवन करना पसंद करते हैं दही का ऐसा सेवन मोटापे की समस्या में बेहद उप्योगी माना जाता है और इससे श्रीर पर जमा एक्स्ट्रा चर्वी कम हो जाती है दही में शक्कर और सूखे मेवे दोस्तो दही में शक्कर और सूखे मेवे मिलाकर खाना भी काफी उप्योगी होता है इससे शिरीर में कमजोरी की समस्या दूर होती है और वजन बढ़ने लगता है अजवायन दोस्तों बवासीर के रोगी को दही में अजवायन मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए ऐसा करने से उन्हें बवासीर के समस्या से रहत मिलेगी उबले हुए चावल दोस्तों आप मेंसे बहुत से लोग ऐसे होंगे जो दही के साथ चावल मिला कर खाना पसंद करते हैं और ये स्वास्ते के हिसाब से भी बेहत उप्योगी है जिन लोगों के आदे सर में दर्द रहता है उन्हें दही में उबले हुए चावल मिला कर सेवन करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से तुरंत फाइदा मिलता है सौफ दोस्तों अगर आपको नीद ना आने की बिमारी है तो इसमें भी दही आपके लिए फाइदे मन्थ हो सकती है क्योंकि दही में सौफ मिला कर खाने से नीद ना आने की समस्या दूर हो जाती है और इसके इलावा पेट में गैस और जलन होने पर भी आप इसका सेवन कर सकते है ओर्ट्स यानि दलिया दोस्तों दही में ओर्ट्स मिलाकर खाने से शरीर को प्रोटीन्स, कैल्शियम और पोटाशियम मिलता है जिससे हड्या मजबूत होती है दही में इस बगोल दोस्तों लूज मोशन होने पर दही में इस बगोल मिलाकर सेवन करना चाहिए ऐसा करने से इस समस्या से तुरंत रहत मिलती है और ये शरीर में कोलेस्टरोल गटाने में भी मदद करता है केला दोस्तों दही में केला मिला कर खाने से पेट की कई समस्याइं दूर होती है और इससे बलड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है तो दोस्तों ये है हमारा आज का खास टॉपिक जिसमें हमने आपको बताई कुछ खास ऐसी चीजें जिनें अगर दही के साथ मिला कर इसका सेवन किया जाए तो होगा कुछ ऐसा कि आपके होश उड़ जाएंगे उमीद है आपके जानकारी पसंदाई होगी दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको हमारी ये वीडियो फायदमन लगे तो इस चानकारी को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेर किसी की जिन्दगी बदर सकता है लाइक एंड कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स फोर वाचिंग